हाय एवरीवन, नमस्ते, welcome back to my channel. देखिए आज की जो वीडियो होने वाली है वो एक makeup प्रोडक्ट के बारे में होने वाली है। देखिए ये makeup जो प्रोडक्ट है वो एक liquid concealer है। देखिए ये liquid concealer जो मेरे पास है वो NY bae की तरफ से है। यह इनका NY Bae conceal and conquer liquid concealer NY Bae का काफी लंबे टाइम से अवेलेबल है। देखिए ये ऑनलाइन अवेलेबल है। आपने इसकी बहुत सारी वीडियोस देखी भी होंगी। मैंने शायद बहुत ही ज्यादा लेट इसकी वीडियो बना रही हूँ, लेकिन मैंने अभी परचेज किया है तो अभी मैं आप लोगों के साथ अपना जो रिव्यू इस जो concealer है इसके बारे में अपना रिव्यू शेयर करूंगी। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। सो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। देखिए ये NY bae की तरफ से है इनका liquid concealer. सो इसके बारे में हम बात करें, देखिए इसकी आउटर पैकेजिंग की बात करें, देखिए इसी तरह की आउटर पैकेजिंग में ये रिसीव होता है। सो इसमें इन्होंने पीछे बताया हुआ है एक तरफ की किसे कैसे यूज करते हैं। देखिए concealer के जो यूजेस हैं वो भी मैं आप लोगों के साथ बताऊंगी कि आप किस किस तरह से इसे यूज कर सकते हैं। सो देखिए इसका जो प्राइस है, इसका प्राइस 225 है। यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया हुआ है 225 इसका प्राइस है, लेकिन डिस्काउंट पे ये अवेलेबल रहता ही है। आप पर्पल पे इसे परचेज कर सकते हैं, पर्पल वेबसाइट से। NY bae उन्हीं का जो ब्रांड है और कहीं पे भी आपको नहीं मिलेगा, आपको पर्पल पे ही अवेलेबल होगा। सो, देखिए इन्होंने बाहर इसके पूरे जो क्लेम्स हैं वो कर रखे हैं। सो, इन्होंने बता रखा है कि ये फुल कवरेज concealer है, वाटर प्रूफ है, डूई इफेक्ट देता है, क्विक ड्राई ड्राई फॉर्मूला है और ये बहुत ही लाइट वेट है। सो, देखिए हम इसे अप्लाई करेंगे, मैं आपको लगा के दिखाऊंगी, उसके बाद हम इसके जो क्लेम है उसके बारे में बात करेंगे। सो, देखिए मैंने जो इसका जो शेड परचेस किया है वो है जीरो फाइव टेन। देखिए इसमें और भी शेड आते हैं, यहाँ पे इसका शेड नेम लिखा हुआ है, इसमें और भी शेड आते हैं, लेकिन मैंने अपनी स्किन टोन के हिसाब से मेरा जो शेड मुझे ये सही लगा कि सो मैंने ऑनलाइन जो इन्होंने डिस्क्रिप्शन दे रखी थी उस हिसाब से मैंने जीरो फाइव टेन जो शेड है वो परचेज किया। सो, देखिए ये इसकी आउटर पैकेजिंग मैंने आपको दिखा दी, इसकी आउटर पैकेजिंग ऐसी है। सो, इसे अब हम ओपन कर लेते हैं। देखिए ये है इसकी इनर पैकेजिंग। इसमें भी बस आगे NY bae लिखा हुआ है, पीछे conceal and conquer liquid concealer लिखा हुआ है और पीछे जो शेड है जीरो फाइव टेन वो दे रखा है। और इसकी जो प्रोडक्ट क्वांटिटी इन्होंने दे रखी है वो फोर एम एल दे रखी है। सो, इस तरह की इसकी जो आउटर पैकेजिंग है। सो, देखिए अब हम मैं आपको पहले इसका हैंड स्वॉच करके दिखाऊंगी कि इसका जो शेड है वो किस तरह का दिखता है।
देखिए ये देख सकते हैं आप ज़ीरो फाइव टेन जो शेड है, मुझे मेरी स्किन के हिसाब से ये ठीक लगा, क्योंकि जो बाकी और शेड थे वो बहुत ही ज़्यादा लाइट शेड थे। मैं ऑनलाइन जो उन्होंने डिस्क्रिप्शन दे रखी थी उस हिसाब से मुझे ये ठीक लगा जो शेड। थोड़ा सा अगर मैं बताऊं कि थोड़ा सा मेरी स्किन के हिसाब से मुझे थोड़ा सा ये डार्क लगा, लेकिन जब आप इसे ब्लेंड कर लेते हो आपकी स्किन में, आपकी स्किन में जो आपकी स्किन के हिसाब से ये एब्जॉर्ब हो जाता है। सो, देखिए मैं अभी आपको इसे ब्लेंड करके दिखा देती हूँ। सो, देखिए देखिए इसका जो मैं आपको बताऊं, देखिए इन्होंने जो क्लेम कर रखे हैं कि ये फुल कवरेज concealer है, देखिए ये फुल कवरेज concealer तो नहीं है। देखिए आप देख सकते हैं, अगर आपको शो हो रहा होगा मेरे नोज पे और मेरे जो आईज है उसके नीचे dark spot हो रखे हैं। मैं इसे अप्लाई करती हूँ, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इसका जो फॉर्मूला है बहुत ही ज्यादा ड्राई है। आप कितना भी अच्छा मॉइस्चराइजर लगा लो, कितना भी, मेरी स्किन ड्राई है, मैं बहुत ही रिच मॉइस्चर अपनी स्किन को करके रखती हूँ, लेकिन अब जितना भी मॉइस्चर अपनी स्किन को कर ले, लेकिन ये आपकी स्किन पे ऊपर ऊपर बैठ जाता है और आपको दिखता है कि इजीली ब्लेंड नहीं होता, आपकी स्किन के ऊपर ही रह जाता है और ड्राइनेस और भी ज्यादा बढ़ा देता है। सो, मुझे ये जो concealer है, आपकी बहुत सारे concealer होता है कि आप, आपकी स्किन में इजीली एब्जॉर्ब हो जाता है, आपको पता भी नहीं चलता आपने concealer लगाया है, लेकिन इसका फॉर्मूला इतना ड्राई है कि आपको लगा लगाते हो आप उसी वक्त ही आपकी स्किन में एब्जॉर्ब नहीं होता, आपकी स्किन के ऊपर ऊपर बैठ जाता है। जब भी आप इसे अप्लाई करते हो आपको लगेगा कि और भी ज्यादा ड्राइनेस हो गई है आपकी स्किन में। सो वाटर प्रूफ है, जी हाँ वाटर प्रूफ तो ये है। और फुल कवरेज देखिए मैं नहीं बोल सकती कि ये फुल कवरेज concealer है, क्योंकि मेरे जो नोज पे इतने ज्यादा dark spot हो रखे हैं और आईज के अराउंड जो dark spot हो रखे हैं, ये उनको हाइड नहीं करता, वो वैसे के वैसे ही रहते हैं। ऊपर से मेरी स्किन और ज्यादा ड्राई हो जाती है। लाइट वेट, जी हाँ फॉर्मूला इसका जो है लाइट वेट है। फॉर्मूला एक जो इन्होंने क्लेम कर रखा है कि ये लाइट वेट है, जी हाँ फॉर्मूला लाइट वेट है। डू इफेक्ट है, देखिए थोड़ा सा डू इफेक्ट है, लेकिन ड्राई स्किन वालों के लिए मैं आपको बताऊंगी ये ड्राई स्किन वालों के लिए concealer बिल्कुल भी नहीं है। मेरी स्किन ड्राई है, मैं इसे यूज करती हूँ, सो, मेरी स्किन पे इसने वर्क नहीं किया। मेरी ये ऑयली स्किन वालों के लिए शायद ये वर्क कर जाए, कॉम्बिनेशन स्किन वालों के लिए वर्क कर जाए, लेकिन ड्राई स्किन वालों के लिए वर्क नहीं करता। ये ऊपर ऊपर बैठ जाता है और आपकी स्किन को और ज्यादा ड्राइनेस दे देता है। सो ड्राई स्किन वालों को मैं ये रेकमेंड नहीं करूंगी। बाकी ये concealer जो है, अगर आपके बहुत ज्यादा डार्क स्पॉट्स नहीं है, जो कई बार हमारे होते हैं ना कि स्टबर्न जो dark spot हो जाते हैं, उन पे वर्क नहीं करता। अगर थोड़े थोड़े आपके dark spot है, अगर आपको अंडर आई एरिया पे आपके जो आपकी जो पफीनेस नहीं है, डार्क जो डार्क सर्कल ज्यादा नहीं है, तो उन लोगों के लिए ये concealer अच्छा है। लेकिन ये फुल कवरेज concealer मैं नहीं बोल सकती कि ये फुल कवरेज concealer है।
सो dry skin वालों के लिए भी नहीं है और जो फुल कवरेज concealer भी नहीं है। अगर आपके बहुत ज़्यादा dark spot हो रखे है, ब्लैमिश हो रखे है, उनको ये कवर नहीं करेगा। सो, अगर आप रूटीन में थोड़ा सा अगर आप कोई भी जैसे आपने बीबी क्रीम लगा ली वैसे आपने ये concealer लगा लिया, ये कोई भी ज़्यादा dark spot से आपके हाइड नहीं करता, कंसील नहीं करता। सो, मैं तो ये dry skin वालों को रेकमेंड नहीं करूंगी क्योंकि मेरी स्किन जो ड्राई है उसके ऊपर ऊपर ये बैठ जाता है। सो, देखिए मैं अभी आपको अपने अंडर आईज पे इसे अप्लाई करके दिखाऊंगी। देखिए ये मैंने अप्लाई कर लिया है। एक्चुअली मैं अपनी फिंगर से ही जो है फाउंडेशन और concealer कोई भी प्रोडक्ट मैं अपनी फिंगर से ही उसे यूज़ करना ज़्यादा पसंद करती हूँ, ना कि beauty ब्लेंडर से। देखिए अब आप देख सकते हैं डिफरेंस, मैंने concealer लगाया। देखिए आपको शायद कैमरे में नहीं शो हो रहा होगा, लेकिन मुझे ऐसा फील देखिए हो रहा है कि मेरी स्किन पे जहाँ पे नोज के अराउंड बहुत ज्यादा ड्राइनेस हो गई है, ऊपर ऊपर बैठ गया है, व्हाइट कास्ट दे दी है इसने, बिल्कुल ऊपर ऊपर ये बैठ गया है। मुझे मिरर में एक्चुअली पूरा शो हो रहा है, अगर आपको कैमरे में शो नहीं हो रहा होगा, इसने कोई भी डार्क सर्कल हाइड नहीं किए हैं। एक्चुअली मेरी स्किन और ज्यादा ड्राई हो गई है नोज के अराउंड। सो, देखिए dry skin वालों के लिए तो मैं ये रेकमेंड नहीं करूंगी concealer. सो, और जिनके ज़्यादा dark spot है उनको भी रेकमेंड नहीं करूंगी। अगर आप रेगुलरली इसे यूज़ करना चाहते हैं, थोड़े से आपको हल्के फुल्के dark spot है, अगर आप बीबी क्रीम नहीं यूज़ करना चाहते, आप सिंपल concealer लगा के यूज़ कर जाना चाहते हैं कहीं बाहर, तो आप जा सकते हैं। देखिए जो इसका जो वेट है फोर एम एल इसका वेट है। देखिए ईजिली आप इसे अपने पर्स में कैरी कर सकते हैं। देखिए सो मैंने NY bae का और भी प्रोडक्ट ट्राई किए हैं, काफी अच्छे हैं, लेकिन ये concealer की बात करें फुल कवरेज concealer तो नहीं है। सो रेगुलरली आप नॉर्मली इसे यूज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। सो देखिए इसमें जो इन्होंने जो बताया कि लाइट वेट, जी हाँ फॉर्मूला इसका बहुत ही लाइट वेट है। सो देखिए ये जो concealer है आप देख सकते हैं, इसकी जो आ, मैंने आपको बताया इसके बारे में, जो भी इन्होंने क्लेम कर रखे हैं उनके बारे में। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज आप मेरी वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको अगली जो वीडियो आ रही है उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे। So thank you so much.